आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, आज का जो क्वेश्चन है यहाँ बोला है कि जो ये गिवन कंपाउंड एक्स है, आपको ये गिवन है, it is a strong acid, justify this statement. हमें इस statement को जस्टिफाई करना है। देखो हमें क्या कंपाउंड गिवन है, हम इसको पहले यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं। ये आपको कुछ इस तरीके से गिवन है, ठीक है। अब हमारे पास यहाँ पे क्या है, एक डबल बॉन्ड है, यहाँ पे आपके पास क्या है, एक डबल बॉन्ड है, ठीक है। देखो इसको मैं यहाँ ड्रॉ कर लेती हूँ, ये आपका इस तरीके से एक डबल बॉन्ड है। Then आपको यहाँ पे क्या गिवन है, डबल बॉन्ड आपका ओ, सिमिलरली यहाँ पे आपका डबल बॉन्ड ओ, और यहाँ आपका एक ओ एच गिवन है और एक ओ एच आपका यहाँ पे गिवन है, ठीक है। अब हमें बताना है कि ये एक strong acid है, ऐसा क्यों है। देखो अब अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, देखो एसिडिटी की, तो आप एसिडिटी कब देखते हो? अगर हम एसिडिटी की बात करें, हम एसिडिटी तब देखते हैं जब हम क्या करते हैं, H plus को निकाल देते हैं। आपका H plus लूज होता है, तो H plus लूज होने के बाद मेरा क्या बनता है, अनायन बनता है। मेरा क्या बनता है, अनायन। अब हमें क्या देखना होता है, उसी अनायन की स्टेबिलिटी देखनी है। आपका वो अनायन जितना ज़्यादा स्टेबल हो रहा होगा, आपकी स्टेबिलिटी उतनी ज़्यादा होगी, ठीक है। तो देखो यहाँ पे अब अगर मैं यहाँ से H plus निकालूं, ठीक है, यहाँ से आपका H जाएगा तो मेरा क्या बनेगा। देखो अगर मैं यहाँ से आपका, यहाँ से अगर मैं क्या कर दूँ, देखो H plus को निकाल दूँ तो देखो मेरे पास क्या हो गया, यहाँ पे आपके पास क्या आ गया, O माइनस आ गया, यहाँ पे मेरे पास OH है ही, और यहाँ पे आपके पास डबल बॉन्ड O है, सिमिलरली यहाँ पे आपके पास डबल बॉन्ड O है, और एक आपका यहाँ पे डबल बॉन्ड है, ठीक है ना। अब हमारा क्या होगा, ये O माइनस यहाँ आएगा, ये वाला बॉन्ड आपका यहाँ पे शिफ्ट होगा और ये आपका यहाँ शिफ्ट हो सकता है। तो बेसिकली इस तरीके से यहाँ पे कॉन्जुगेशन पॉसिबल है। और आप ये भी देख सकते हो कि यहाँ पे लॉन्ग कॉन्जुगेशन हो रहा है, ठीक है। ये आपका O माइनस हुआ, ये आपका O माइनस, यहाँ पे आपका डबल बॉन्ड आ गया एंड यहाँ आपका डबल बॉन्ड आ गया और ये आपका OH हो गया, सिमिलरली यहाँ डबल बॉन्ड O हो गया आपका, ठीक है। अब आपका फर्दर क्या हो सकता है, ये वाला O माइनस आपका फिर से कॉन्जुगेशन में जा सकता है, ठीक है, यहाँ पे आपका ये फिर से कॉन्जुगेशन में जा सकता है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या होती है, लॉन्ग कॉन्जुगेशन है, लॉन्ग कॉन्जुगेशन भी हो रही है। और जब आपने देखा तो आपका ये नेगेटिव चार्ज फिर से O माइनस पे ही आ रहा है, तो इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम पे नेगेटिव चार्ज क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा स्टेबल होता है। तो ये कंपाउंड हमारा इसीलिए स्टेबल है। जैसे हम एसिड की बात करते हैं, आपका कार्बोक्सिलिक एसिड, तो उसमें आपका क्या होता है, देखो आपका ये O माइनस जो है ये आपका इस तरीके से स्टेबल हो रहा होता है, तो ये आपका एक इक्विवेलेंट स्ट्रक्चर देता है। आप देख सकते हो कि ये आपका इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स आते हैं।
इसमें भी O माइनस पे आपका क्या आता है, यहाँ पे नेगेटिव चार्ज, तो O माइनस पे जब नेगेटिव आता है तो वो काफ़ी ज़्यादा क्या होता है आपका स्टेबल होता है, इसीलिए हम कहते हैं लाइक आपका carboxylic acid are very strong acid. तो सेम वही चीज़ यहाँ पे है, उसी तरीके से सिमिलर टाइप ऑफ यहाँ पे आपका स्टेबलाइजेशन हो रहा है। ये यहाँ आया, ये बॉन्ड यहाँ, और ये आपका इस तरीके से शिफ्ट हुआ, तो हमारा यहाँ पे इस तरीके से क्या होता रहता है, कॉन्जुगेशन है, ठीक है। तो इसीलिए ये आपका एसिड जो है एक strong acid है, इसको हम इसीलिए एज अ strong acid बोलते हैं, ठीक है। अब आप चाहे यहाँ से भी निकालोगे तो भी ये आपका कॉन्जुगेशन में ये वाला यहाँ आएगा, ये बॉन्ड यहाँ, और ये इसके साथ कॉन्जुगेशन में जा सकता है, ठीक है ना। तो ये इसका रीज़न है, ठीक है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।